साथियो एक विल्यम कार्लोज विल्यम की पोएम है इसकी समरी को हम इस वीडियो में डिसकस करने वाले है यह जो पोएम है इसका मतलब जो मैंसन है यह पोएम इसमाजल प्रदेश पीजीटी एक्जाम में इससे कुशन कूचे जाएंगे साथिये और कई स्कूल लेवल या इन इंगलिस, Grand Mother इक है विल्यम कार्लोज विल्यम की पोएम है इसमें जो कार्लोज अपनी दादी मा के साथ अन्तिम होनके जो लास्टे से चल रही होते है उनके दादी मा की ग्रद मूदर की उस समय होनके साथ जो discussion होता है या उनकी जो state होती है उसको mention करते हैं इसको अब मैं और ये एक universal message भी देती है कि last stage में इंसान के साथ कैसा होता है और जो हर एक human being को face करना पड़ता है तो कहते हैं there were some dirty plates and a glass of milk beside her on a small table near the rank with this heavy bed वो कहते हैं कि कुछ गंदी plate हैं एक glass दूद का भरा हुआ और जो एक छोटी सी table थी rank के सहारे उसके पास रखा हुआ था और वहाँ एक गंदला सा bed भी था जिस पर दादिमा लेटी हुई थी रिंकर्ड और नेरली blind, she lay and snort, rousing with angler in her tongue to cry for food next question हम वो कहते हैं कि उनकी चहरे पे जुझरीयां पड़ी हुई थी, रिंकर्ड था और उनकी जो दुझरी थी वो लगबख खतम हो चुकी थी यानि वो लगबख blind हो चुकी थी जो अकसर गुड़ापे में हो जाता है चहरे पे जुझरीयां पड़ जाती है और द्रस्टी कम जुझर हो जाती है दिखना कम हो जाता है तो यहाँ पोईट वही चीज़ इंडिकेट करता है और वो पढ़ी रहती थी और खराटे लेती थी जब उनको खाने की जुरुत महस बहुत कर आए तो यहाँ पोईट कहता है कि मेरे से कहती थी यह संस बनता है कि मेरे को खाना दे दो वो मुझे भूका मार रहा रहा है यहां दे से मतलब आ रहा है फैंज मेंबर्स को आदा इस लोगों को जो फैमिली के हैं तो कहते थी तो कि गिम में सम्थिंग टुइट कुछ चीज़ें करने के बोलते हैं, तो हम कुछ चीज़ें उनको देते नहीं है, ठीक है, कॉइस हो जाते हैं, कि इनको ये चीज़ नुकसान करे या ना करे, तो यहां वो कहते हैं, Grandmother कि मैं एकदम ठीक हूँ, और मैं हॉस्पिटल नहीं जाओगी, मुझे नहीं जाना है वह ठीक है, नेक्स्ट स्टेंडर मैं डिस्क्राइब करते हैं, पोईट गिव में सम्थिंग टूइट, लैट में टेक यू तो तो यहां पूइट कहते हैं, कि मैंने उनसे कहा, कि मैं तुमको हॉस्पिटल ले चलता हूँ, इसके बाद तुम जो बोलगी, मैं वो करूँगा, यानि तुमारी खुशी के लिए, जिसमें तुमको खुशी मिलेगी, तो वो रिपलाई करते हैं, पलट के कि, इसमाइल करते हैं और कहते हैं, कि यस, you do what you please, पहले तुम वो करो जो तुमको अच्छा लगता है, जिसमें तुमको खुशी मिलती है, then I can do what I please, सब मैं वो करू As the ambulance man lifted her to the stretcher, is this what you call making me comfortable? By now her mind was clear, oh you think you are smart, you young people! In Netherlands, जामें बोलते हैं कि, जैसे ही ambulance driver आता है और stretcher पर उनको hospital लेजाने की प्रोसेस सुरू करता है, तो वो चिलनाने लगती हैं, और कहते हैं कि, is this what you call making me comfortable? वो कहते हैं यहां पोईट से कि क्या यही वो चीज है जिसके दरूर तुम मुझे comfort देना चाहते हो आराम देना चाहते हो यानि तुम मेरे को hospital ले जाके आराम देना चाहते हो यही चीज है तुम अपने आपको smart समझते हो you think you are smart you young people who कहते हैं कि a young man तुम को लगता है कि तुम जो कर रहे हो यही ठीक है और इसी कितरू तुम मेरे को आराम देना चाहते हो मेरे को सुकूम देना चाहते हो ठीक है वो reply करते हैं इसके बाद next इस टेंड जामें she said they कहते हैं but I will tell you you don't know anything then we started on the way we passed a long row of alarms she looked at them a while out of the ambulance window and said यहां से सुरू करते हैं फिर वो कहते हैं she said but I will tell you you don't know anything वो कहते हैं उन्होंने कहा है कि मैं तुम को बताऊंगी तुम कुछ नहीं जामते हो अक्सर बुजरू लोग ऐसा बोलते हैं अपने बच्चों से और आज फैमिली मेंबर से कि तुमको कुछ नहीं आता है तुम यंग हो थोड़ा शीप गए हो लेकिन तुमको एक्च्छल में कुछ नहीं आता है तो similar kind of words have been used by the poet here कि grandmother कहते है कि I'll tell you मैं तुमको बताऊंगी you don't know anything तुमको कुछ नहीं आता है फिर poet आगे describe करते है then we started on the way तब हम दादी जी को उस ambulance में लेके hospital की तरफ चल दिये we passed a long row of alums तो हम राश्ती से गुजर रहे थे हूं आसपास alam के व्रक्ष लगे हुए थे बड़े वड़े alam व्रक्ष थे she looked at them a while out of the ambulance window and said तो grandmother ने जो ambulance की window होती है खेडिया होती है उनसे बाहर देखा उनको देखा और पूछा ठीक है और कहा what are all these fuzzy looking things out there कि ये जो पहार सब धुंदली चीज़ां दिखाई दे रही है ये सब क्या है trees क्या ये पेड है well अच्छा अच्छा I am tired of them मैं इनको देखके परेशान हो चुकी हूँ ठक चुकी हूँ and rolled her head away और तब उनका जो सर था वो एकदम लुडग गया यानि यह indication है कि उनकी death हो गई राजते में hospital पहुंच नहीं पाई और उनकी death हो गई तो यहां Carlos यह indication देते हैं यह बताने की कोसिश करते है इस program की message देते है program कि हमारी सब की last stage ऐसी हो सकती है होती है तो we have to face such kind of situations in our life तो कहते हैं कि यह conversation था जो मेरी दादी माक के साथ मेरा हुआ था उनकी last stage मैं तो poem की summary मैंने आपके साथ share किया आपको कैसे लगी comment जरूर कीजिए और आप PGT हमाज़त परदेश के लिए preparation कर रहे हैं तो channel पे English के नाम से बीजिट English के नाम से एक playlist आपको चेक आउट कीजिए comment कीजिए अगर आपका कोई friend preparation कर रहा है तो उसको video share कीजिए Thank you